सवाल का जवाब हम लेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि Gorakhpur में आज CM Yogi ने रोड शो निकाला। इस दौरान उनसे बात की ABP Ganga के ब्यूरो चीफ वीरेश पांडे ने।
कर्मभूमि है और जो प्यार सड़कों पर दिख रहा है, महिलाएं जिस तरीके से आपके ऊपर पुष्प वर्षा कर रही हैं, ये महिलाओं की सुरक्षा का लगता है नतीजा।
देखिए, माताओं बहनों का आशीर्वाद तो भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड मिल ही रहा है, प्रत्येक तबके का समर्थन मिल रहा है और ये भारतीय जनता पार्टी की जीत के रिकॉर्ड को फिर से प्रदर्शित करेगा।
मैं पूरे उत्तर प्रदेश में घूमा हूं, मैंने देखा कि योगी जी के कानून व्यवस्था को लेकर महिलाओं में बहुत श्रद्धा का भाव।
देखिए, जो करेगा उसका परिणाम भी आएगा। समाजवादी पार्टी सरकार में 5 वर्ष में 700 से अधिक दंगे हुए। डबल इंजन भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन सरकार में एक भी दंगा नहीं हुआ। प्रदेश में कानून का राज है और किसी भी विकास और सुशासन की पहली न्यूज सुरक्षा होती है, वह भारतीय जनता पार्टी ने करके दिखाया।
लड़कियों में घेरने और घूरने की बड़ी समस्या थी, उनको कहना है कि अब घेरने और घूरने की समस्या समाप्त हो गई।
देखिए, हमने आने के तत्काल बाद एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन किया था। आज उसका परिणाम 5 साल के बाद बहुत स्पष्ट दिखाई दे रहा है और जो आशीर्वाद माताओं बहनों का मिल रहा है ये उसी का परिणाम है।
ये जो बुलडोजर है सर्विसिंग में, वो कब काम आएगा?
10 मार्च के बाद फिर वो अपना काम करेगा।
और जो शिमला बनना है, कहां कहां तक शिमला बनेगा?
देखिए, जिनमें जो धमकीबाज फिर से चुनाव आयोग की नोटिफिकेशन के बाद धमकी दे रहे हैं ना, 10 मार्च के बाद इन सब की गर्मी भी शांत होगी और गर्मी भी शांत होगी और शिमला भी बनेगा।
आखिरी सवाल योगी जी, अखिलेश यादव का क्या हो?
देखिए, मैंने सुना है कि तमाम विपक्षी नेता विदेश भागने के चक्कर में हैं, अपना टिकट बुक करा रहे हैं। मुझे लगता है कि ये लोग बड़े नेता हैं, बड़े लोग हैं, तो हो सकता है कि इन लोगों ने भी अपनी बुकिंग करा ली हो।
पूरी तरीके से एक उत्सव का माहौल देखने को मिल रहा है Gorakhpur की सड़कों पर। आप देखिए योगी आदित्यनाथ का हर जो लोग छतों पर सवार हैं वो भी लोग पुष्प वर्षा कर रहे हैं और गाड़ियों का जो तांता है वो टूट नहीं रहा है। देखिए जो सुरक्षाकर्मी है वो परेशान है कि कैसे भीड़ को रोका जाए, नियंत्रण में लाया जाए। ये उनकी कर्म भूमि है, यहां से उनका अपनत्व है, उनका लगाव है, इसलिए लोगों का भी उनसे लगाव है। और हम रोड शो में आगे बढ़ेंगे। बस इतना ही। यहां से वीरेश पांडे, कैमरामैन हरिओम के साथ।